नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर खोज खबर कार्यक्रम। जितनी देर, जितनी टसल Congress में, Congress नेतृत्व में कर्नाटक के मुख्यमंत्री को चुनने में लगाई, उससे कम देर में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने करारी हार झेलने के बाद कर्नाटक के भविष्य को तय कर दिया। यह तय किया कर्नाटक के डीजीपी को CBI प्रमुख बनाकर और संदेश साफ दे दिया कि कर्नाटक सरकार का आने वाले दिनों में भविष्य बहुत सुरक्षित और बहुत आरामदेह नहीं होने वाला। यानी इस जीत से Congress और Congress नेतृत्व जितना खुश होगा, आने वाले दिन उतने ही कष्टप्रद हो सकते हैं। दोस्तों, एक बात बहुत साफ हो गई है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लिए बहुत मुश्किल हो गया कर्नाटक की हार को स्वीकार कर पाना, और शायद इसीलिए उन्होंने तुरंत ही संदेश दिया, CBI प्रमुख बनाया कर्नाटक के डीजीपी प्रवीण सूद को। यहां हम आपको याद दिला दें, देखिए ये खबर कि किस तरह से प्रवीण सूद जो कर्नाटक के डीजीपी रहे हैं, उनके खिलाफ Congress लगातार बोलती रही है। खासतौर से मार्च में dkshivakumar ने तो यहां तक कह दिया था कि प्रवीण सूद नालायक हैं और सीधे-सीधे चेतावनी भी दी थी कि अगर उनकी सरकार आती है तो वह प्रवीण सूद के खिलाफ कार्रवाई करेंगे। dkshivakumar ने सार्वजनिक तौर पर यह आरोप लगाया कि दरअसल प्रवीण सूद सीधे-सीधे भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में काम कर रहे हैं। उन्होंने आरोप लगाया कि कर्नाटक पुलिस ने कांग्रेसी नेताओं के खिलाफ 25 मामले दर्ज किए, लेकिन भाजपा नेताओं पर एक भी नहीं। और आप देखिए कि जिस तरह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तुरंत कार्रवाई करते हुए अगले 2 साल तक प्रवीण सूद को दिल्ली में बैठा लिया, उससे राजनीतिक हलकों में खबर ये बहुत तेज है कि आने वाले दिन कर्नाटक सरकार के लिए, कर्नाटक की Congress सरकार के लिए बहुत मुश्किल वाले होने वाले हैं। एक बात पर ध्यान दीजिए कि CBI प्रमुख बनाया गया प्रवीण सूद को, जो 1986 बैच के आईपीएस अधिकारी हैं, और जिस तरह से देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, देश के प्रधान न्यायाधीश और जो leader of opposition Adhir Ranjan Chowdhury, इन तीन लोगों की कमेटी ने इस पर फैसला किया। अधीर रंजन चौधरी ने साफ-साफ कहा कि उन्हें इस नाम से सख्त दिक्कत है और उन्होंने दिक्कत भी पब्लिक की, लेकिन सबके बावजूद जिस तरह से प्रधानमंत्री और सीजीआई के साथ मिलकर प्रवीण सूद की नियुक्ति हुई है, उससे मामला बहुत साफ है कि इसके पीछे जो राजनीति है वह राजनीति क्या है और प्रवीण सूद को ठीक कर्नाटक में भाजपा की हार के समय क्यों CBI प्रमुख बनाया गया। जो ध्यान दीजिए, अधीर रंजन चौधरी ने जो कहा, उन्होंने कहा कि प्रवीण सूद का जो कैंडिडेचर है वह बहुत उपयुक्त नहीं है। जिस तरह से बाकी लोग जो दो लोग और थे उनके बरक्स इनकी उम्मीदवारी कम है, लिहाजा दूसरे दो नामों पर चर्चा की जानी चाहिए जिसे ओवर रूल किया गया। और हम सब जानते हैं इसके पीछे मोदी जी की चिंता और मोदी जी की वजह क्या थी। दोस्तों, ये बात सिर्फ कर्नाटक की नहीं है, सिर्फ कर्नाटक में ही siddaramaiah या dkshivakumar नहीं लड़ रहे। Congress की सरकारें जहां हैं या जहां से बाहर गई हैं, उन सब जगहों पर Congress नेतृत्व ने अपने पैर पर कुल्हाड़ी खुद मारी है या मारने की तैयारी में है। मिसाल के तौर पर राजस्थान को देख लीजिए, अशोक गहलोत बनाम सचिन पायलट पूरे पांच साल चलता रहा। इस साल वहां चुनाव होने हैं और जो तस्वीर दिखाई देती है वह तस्वीर यह दिखाई देती है कि Congress ही Congress से लड़ रही है। अशोक गहलोत और सचिन पायलट असल में लड़ाई कर रहे हैं, ये कहीं नूरा कुश्ती नहीं है। इसी तरह से देखिए मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश जिस तरह से Congress ने गवाया उसकी बहुत बड़ी वजह है नेतृत्व की लड़ाई, कमलनाथ बनाम दिग्विजय और इस समय भारतीय जनता पार्टी के साथ दामन थामे हुए ज्योतिरादित्य सिंधिया, ये सब लोग जिस तरह से लड़ाई कर रहे थे उसने Congress के भविष्य को मध्य प्रदेश में चौपट किया है, जिससे अभी भी वह सीखती दिखाई नहीं दे रही। अब छत्तीसगढ़ ही लीजिए, छत्तीसगढ़ में भी भूपेश बघेल ने अपनी लीडरशिप स्थापित की है, लेकिन वहां पर भी बार-बार शुरू से लेकर अभी तक भूपेश बघेल बनाम टी एस सिंहदेव का पूरा का पूरा मामला चल रहा है। असम कैसे गवाया, गोवा कैसे गवाया, पुडुचेरी कैसे गवाई और अनगिनत राज्य जहां Congress अच्छा प्रदर्शन कर सकती थी, जहां जीत सकते थे, वहां जो पूरा का पूरा टसल चला है, पूरी की पूरी लड़ाई चली है। शायद कर्नाटक में अगर यह टसल रुक सके तो 2024 का जो रास्ता खुला है Congress के लिए, विपक्षी दलों के लिए, उसे एक मजबूत आधार मिलेगा। लेकिन इसके लिए बहुत जरूरी है Congress नेतृत्व का सही समय फैसला करना। जिस तरह से कर्नाटक की जीत के बाद इतना लंबा समय लगा, एक दुविधा का माहौल रहा, अलग-अलग कोनों से अलग-अलग खबरें आती रहीं, कॉरपोरेट मीडिया कभी एक का नाम कभी दूसरे का नाम, और यह सब दिखाने के लिए काफी है कि Congress नेतृत्व ठोस सही फैसला लेने में समय लगाता है। शायद कर्नाटक की जनता को जिस तरह से उसने जीत दी है उसका श्रेय देते हुए Congress को कोशिश करनी चाहिए कि कर्नाटक में अपनी सत्ता को स्थापित करने के लिए इस द्वंद्व को खत्म करे। कर्नाटक चुनाव ने ऐलान कर दिया कि भारतीय जनता पार्टी के लिए दक्षिण भारत इतना आसान नहीं है। दक्षिण का द्वार एक तरह से बंद कर दिया गया। लेकिन साथ ही साथ ध्यान दीजिए इन आंकड़ों पर। ये आंकड़े बता रहे हैं कि इतनी करारी हार झेलने के बावजूद भाजपा का वोट प्रतिशत कम नहीं हुआ है। सवाल है क्यों? आखिर ऐसा क्या गणित हुआ जमीन पर कि भारतीय जनता पार्टी का वोट प्रतिशत नहीं कम हुआ? वहीं हमने देखा कि जनता दल सेकुलर, जो कर्नाटक की एक बहुत अहम पार्टी है, उसका वोट बैंक, उसका वोट प्रतिशत और सीटों की संख्या सब जबरदस्त गिरावट की ओर बढ़ी। यहां ध्यान दीजिए इन आंकड़ों पर, इन नक्शों के साथ। देखिए मुंबई कर्नाटक, यहां पर भारतीय जनता पार्टी का वोट प्रतिशत गिरा, लेकिन ये देखिए ओल्ड मैसूर, जी हां वही ओल्ड मैसूर का पूरा इलाका जो वोक्कलिगा प्रमुख है, यहां पर सबसे ज्यादा Congress को जीत मिली, Congress की सबसे ज्यादा संख्या है। लेकिन अगर वोट प्रतिशत उठा के देखिए तो भारतीय जनता पार्टी का वोट प्रतिशत बढ़ा है, यानी ध्रुवीकृत हुआ है भारतीय जनता पार्टी का वोट प्रतिशत ओल्ड मैसूर में। यह साउथ कर्नाटका, यहां जेडीएस नीचे गया है और भारतीय जनता पार्टी को बढ़त मिली है। यह भी पूरा इलाका आप ध्यान से देखिए, यहां ग्राउंड रिपोर्ट में करने गई थी, यही हसन, मांड्या, तुमकुर, रामनगर, चामराजनगर, यहां पर Congress को सबसे अधिक सीट मिली है। ध्यान दीजिए, Congress ने जबरदस्त बढ़त हासिल की है और कर्नाटक के हाल के इतिहास में इतनी बढ़त Congress को इस इलाके से कभी नहीं मिली। लेकिन वोट प्रतिशत बढ़ा भारतीय जनता पार्टी का, जेडीएस का वोट प्रतिशत गिरा। यानी क्या समझा जाए, सिर्फ इतने पे मत समझिए। आइए देखिए नॉर्थ कर्नाटका, यहां जेडीएस को फायदा हुआ है, जेडीएस का वोट प्रतिशत ठीक है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी का वोट प्रतिशत गिरा है। यह मुंबई कर्नाटक और हैदराबाद कर्नाटक के अलग-अलग कॉन्स्टिट्यूएंसीज का हिसाब किताब है। अब आप देखिए, इससे जो तस्वीर उभर रही है वह तस्वीर समझनी बहुत जरूरी है। इससे यह साफ लगता है जनता दल सेकुलर का जो वोट है, जो वोट बैंक है, वह भाजपा और Congress दोनों में बटा है। और सबसे चिंता की विषय यह कि जेडीएस जिस तरह से नीचे गई है कर्नाटक में, उससे आने वाले दिनों में भारतीय जनता पार्टी को गुणात्मक फायदा पहुंच सकता है, क्योंकि उसकी जगह वह भर्ती नजर आ रही है। साथ ही साथ एक चीज पर ध्यान देनी जरूरी है, लिंगायत लिंगायत जो वहां की अगड़ी जाति है, वहां के शासन को लगातार लंबे समय तक रूल करती रही है, और इसकी बानगी इस बात से भी समझ लीजिए कि Congress, Congress के dkshivakumar, जब Congress जीत जाती है तो लिंगायत मठ में भी जाते हैं, वोक्कलिगा मठ में भी जाते हैं, वह वोक्कलिगा समाज से ही आते हैं, लेकिन समर्थन के लिए जीत के बाद वो लिंगायत मठ में जाते हैं। सवाल सबसे बड़ा यह कि क्या लिंगायत ने बड़े पैमाने पर वोट दिया Congress को? अगर ऐसा था तो जगदीश शेट्टर, जो भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस का दामन छोड़कर आए थे Congress के पास, वह इतनी करारी हार क्यों उन्होंने हासिल की? जानकारों का कहना है कि लिंगायत वोट में महज 10 से 12 फीसदी ही Congress को मिला है, यानी Congress की जो जीत है वह उसके अपने आधार की जीत है। ध्यान दीजिए, उसके अपने आधार, अपना आधार यानी siddaramaiah का जो पूरा का पूरा आकलन है, अहिंदा का जो पूरा फॉर्मूला है, उसमें कुछ और चीजें जरूर जुड़ी हैं। आर्थिक सवाल निश्चित तौर पर जुड़े हैं। Congress का जो पूरा का पूरा प्रचार तंत्र था, उसने जिस तरह से 40% सरकारा का पूरा नारा दिया और भारतीय जनता पार्टी को घेरा, वह भी एक बहुत अहम फैक्टर था। महंगाई एक अहम फैक्टर था, लेकिन जो कास्ट इक्वेशन है उनमें क्या तब्दीली आई है, इसे समझना इसलिए जरूरी है क्योंकि 2024 बहुत दूर नहीं है। कर्नाटक के रहने वाले दोस्त बता रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी की इस हार से अगर सबसे ज्यादा कोई खुश है तो वो येदियुरप्पा हैं, क्योंकि उन्होंने यह साबित कर दिया कि भारतीय जनता पार्टी बिना येदियुरप्पा के चुनावी समर को पार नहीं कर सकती। और अगर सबसे दुखी कोई व्यक्ति है तो जेडीएस के प्रमुख देवगौड़ा, क्योंकि देवगौड़ा का जो पूरा सपना था उसे कुमारस्वामी अमल पर नहीं ला पाए। लेकिन एक बात जो बहुत खास है, जो जब भी हम कर्नाटक की चर्चा करें तो याद रखनी जरूरी है, और वह भी इसलिए क्योंकि इस साल 2023 में कई अहम राज्यों में चुनाव होने हैं, वह यह कि जो राज्य का नेतृत्व है उसका मजबूत होना और राज्य के मतदाताओं से उसका सीधा संबंध होना, संवाद होना, उनके मुद्दों पर ही चुनाव लड़ना, अगर ऐसा नहीं किया तो विपक्ष के लिए कोई राह निकलती नहीं है। दोस्तों, जिस समय हम, आप और मीडिया कर्नाटक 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 पे चर्चा कर रहे हैं, जिस समय हम उसके परिणामों के बाद सत्ता में जो टसल चल रही है उस पे चर्चा कर रहे हैं, ध्यान दीजिए ये दो तस्वीरें, ये दो तस्वीरें बता रही हैं कि दरअसल भारतीय राजनीति की स्थिति क्या है, किस तरह से संवेदनशील और संवेदनहीन बन गया है देश का नेतृत्व। एक फोटो में आपको दिखाई दे रहे हैं मोदी जी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी किस तरह से दिल्ली में पहुंचते हैं national gallery of modern art में। वहां पर वो दौरा करते हैं, देखते हैं जनशक्ति प्रदर्शनी, जिसमें आर्टिस्ट ने, जो तमाम देश दुनिया में बड़े-बड़े नाम कमाने वाले कलाकार हैं, उन्होंने पेंटिंग बनाई और पेंटिंग बनाई मन की बात पर। जी हाँ, मन की बात पर ये पेंटिंग्स बनी हैं, जिसकी, जिसको देखने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वहां पहुंचते हैं। और दूसरी तरफ जो तस्वीर दिखाई दे रही है आपको, वह तस्वीर दिखाई दे रही है कुछ ही किलोमीटर दूर देश की राजधानी में 23 अप्रैल से धरने पर बैठी महिला पहलवानों की। जी हाँ, इतने दिनों से महिला पहलवान जो यहाँ बैठी हुई हैं, वे सिर्फ और सिर्फ एक मांग कर रही हैं। वे मांग कर रही हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, उनके चुने हुए तमाम लोग उनकी बुनियादी मांग पर विचार करें। यौन शोषण का जो आरोपी व्यक्ति है बृजभूषण शरण सिंह, भाजपा का जो सांसद है, उसकी गिरफ्तारी सुनिश्चित कराएं। और देखिए यह लेटर, ये तस्वीर, यहां पर ये महिला पहलवान, भारतीय जनता पार्टी की जितनी महिला सांसद हैं उन सबको वो पत्र लिखती हैं और पत्र लिखकर वो अपील करती हैं कि कम से कम महिला शक्ति के नाम पर ही, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के नाम पर ही वे उनकी मांग का समर्थन करें। बृजभूषण शरण सिंह को जो पूरा राजनीतिक वरदहस्त हासिल है उसके खिलाफ कार्रवाई सुनिश्चित करें, जो देश का कानून कहता है। लेकिन देखिए, हमारे प्रिय प्रधानमंत्री जी बहुत मगन नजर आ रहे हैं। मन की बात कार्यक्रम के जो सौवां एपिसोड हुआ, उसके बाद जो एग्जीबिशन लगाई गई, उस एग्जीबिशन को देखने में, जिसे मैं वे देख रहे हैं, इस एग्जीबिशन को क्यूरेट किया जानी मानी क्यूरेटर अलका पांडे ने, और इसमें देश विदेश के अनगिनत लोग, माधवी, मनु पारेख, अतुल डोडिया, प्रकाश मैत्री, जी आर ईराना, जगन्नाथ पांड्या, इरास कम्मू, जितिन ठुकराल, सुमीर टांगरा, अनगिनत कलाकार इस एग्जीबिशन में शामिल थे, जिन्होंने लगातार मन की बात को केंद्र में रख के यह विशाल दिव्य एग्जीबिशन तैयार की। अब आप देखिए, ये कॉन्ट्रास्ट है, यह विडंबना है भारतीय राजनीति की कि महिला पहलवान अपील कर रही हैं, स्मृति ईरानी हो, निर्मला सीतारमन हो, उनके सहित 43 भाजपा महिला सांसदों को पत्र लिख रही हैं और वो कह रही हैं कि आप वॉइस ऑफ जस्टिस यानी न्याय की आवाज बने। मोदी जी, जिस समय आप ये मन की बात पर आधारित एग्जीबिशन को देख रहे थे, काश आप वहां से चार कदम दूर जाकर इन महिला पहलवानों की भी मन की बात सुन पाते। काश ये तमाम कलाकार जो देश और दुनिया में नाम कमाए हुए हैं, ये धरना स्थल पर पहुंचते और महिला पहलवानों की पूरी संघर्ष यात्रा पर भी एक स्केच बनाते। शायद इतना हक तो इस देश की बेटियों का मोदी जी आप पर और इन कलाकारों पर बनता ही है। क्यों नहीं बनता क्या? शुक्रिया।